Anita just blog में स्वागत है। देखिए, मैं बना रही हूँ पनीर, काबुली पनीर। चलिए पनीर काट कूट के लिए हैं, देखिए तो देखबे किए। चलिए इसे बनाते हैं। तो कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दीजिए। जब भी आप पनीर को फ्राई कीजिए, फ्राई करते समय पनीर को, कढ़ाई को अच्छे से गर्म होना चाहिए ताकि पनीर ये चिपके ना और उसमें पानी वगैरह जो रहता है हल्का फुल्का वो छोड़े ना, करारे करारे अच्छे भुंजा जाए। अगर किसी को कम भुंजा हुआ खाना है तो मतलब तो अपना हिसाब से भुंजिए, थोड़ा कम बेसी कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। पनीर इसे ही फ्राई करके खाया जाता है। पनीर बहुत सेहत के लिए अच्छे हैं। और चलिए पनीर हमारा भुंजा चुके हैं, भुंज के निकाल लिए हैं। थोड़ा सा तेल पहले ही ज़्यादा डला गया, तो तेल इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। आप कम तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, डीप फ्राई करके डाल सकते हैं। अब इसमें डाल दीजिए जीरा, लाल मिर्च और गरम मसाला, जैसे कि उसमें आता है बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, लवंग, काली मिर्च, ये सब डाल दीजिए। डालने के बाद लहसुन अदरक डाल दीजिए। लहसुन अदरक मैं पहले इसलिए डालती हूँ कि दरदरा है, कूटा हुआ है। इसमें थोड़ा सा भुंजाने से कच्चापन चला जाता है, बहुत अच्छा टेस्टी लगता है सुंधा सुंधा। और उसके बाद प्याज डालिए, प्याज को भी अच्छे से भून लीजिए। अब बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, कम समय में बन जाते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अब इसे टमाटर डाल दीजिए, टमाटर आप पीस कर भी डाल दें। बाकी हमारे यहाँ जो टमाटर इस बार अभी है तो टमाटर पीसने की ज़रूरत नहीं है, बहुत पतले छिलके हैं इसलिए ये बहुत जल्दी गल जाते हैं। देखिए उधर भुंजा रहे हैं। अब मसाला को भी उसी में आप डाल दीजिए। बहुत ही अच्छे खाने में पूड़ी के साथ खाइएगा, दही के साथ खाइएगा, चावल के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं काबुली पनीर। आप मटर पनीर बना सकते हैं। और इसमें हल्दी हल्दी डाल दीजिए, धनिया पाउडर एक चम्मच। मैं बहुत ही कम मसाला डालकर बनाती हूँ, गरम मसाला। अब इसे अच्छे से चला, थोड़ा सा इसमें पानी डालिए, इधर उधर करके। पानी डालने से होता क्या है कि मसाला जलते नहीं है। हल्का सा डालिए जो कि मसाला इसमें घुल मिल जाए। पनीर तो आप बहुत खाए होंगे, बनाए होंगे, पर एक बार इस तरीके से आप बनाए खाइए, बहुत ही कम समय में बहुत ही टेस्टी, बहुत अच्छा बन जाते हैं। हमारे घर में भी पनीर है, इसलिए मैं पनीर के सब्ज़ी कभी इस चीज़ में डाल के वो चीज़ बनाती हूँ। मुझे पनीर पसंद है। देखिए काबुली चना मैं इधर उबाल चुकी हूँ।
इसमें भी हल्का नमक डाली हूँ। नमक डालने से बहुत अच्छा गल जाता है। देखिए कितना अच्छा से गल चुके हैं। अब देखिए हमारा मसाला भुन जाएगा। आपको पता कैसे चलेगा कि मसाला भुन जाएगा? ये तेल छोड़ने लगेगा। देखिए इसीलिए लगा कि भुन जाएगा। अब इसमें डाल दीजिए। पानी जो था उसके साथ ही डाल दीजिए, पानी को वेस्ट मत कीजिए। गर्म पानी भी है, बहुत अच्छे जल्दी से खौल भी जाएँगे और टेस्टी भी लगेंगे। और इसमें नमक और थोड़ा सा चाहिए हमको, इसलिए कि नमक उसमें डाले हैं, इसमें नहीं डाले हैं, तो नमक तो डालना ही है और थोड़ा कम डालना है। और अपना स्वाद अनुसार डालना है। पानी अपना हिसाब से डालिए जिसमें ग्रेवी जितना आपको पसंद है। देखिए नमक नमक कम डालें क्योंकि पीछे वीडियो में सॉरी मैं बनाई हूँ, अथी में डाली हूँ, क्या कहा जाता है, चना उबालते समय, इसलिए इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। खोलने के बाद ही पनीर डालिए। अगर आपको लग रहा है कि पनीर थोड़ा टाइट हो चुके हैं तो छानने के बाद जो फ्राई किए थे उसको डाल दीजिए गर्म पानी में और नरम हो जाते हैं मुलायम। धनिया वगैरह डाल दीजिए, धनिया पत्ता, हरा मिर्च डाले हैं। ये है छोला मसाला। छोला मसाला डालने से बड़ा ही टेस्टी लगते हैं खाने में। देखिए ये खोल गए हैं। ग्रेवी जो रखना आप रखिए अपने हिसाब से, हमें इतना ही चाहिए। धनिया पत्ता इसमें डाल दीजिए, बहुत ही मस्त लगते हैं। हमारा पनीर तैयार है। चलिए।